नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में दो बार एकादशी तिथि आती है, एक शुक्ल पक्ष में और दूसरी कृष्ण पक्ष में। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने का विधान है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि मई 2024 में एकादशी कब है, दिन व दिनांक क्या रहेंगी और एकादशी की तिथि क्या रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी एकादशी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मई 2024 की पहली एकादशी वरुथिनी एकादशी 4 मई 2024 दिन शनिवार को है। एकादशी तिथि का आरंभ होगा 3 मई की रात ग्यारह बजकर चौबीस मिनट पर और समाप्ति होगी 4 मई की रात आठ बजकर अड़तीस मिनट पर। वैशाख माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को वरुथिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। वरुथिनी एकादशी को कल्याणकारी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। मान्यता है कि वरुथिनी एकादशी का व्रत करने से वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। मई माह की दूसरी एकादशी मोहिनी एकादशी 19 मई 2024 दिन रविवार को है। एकादशी तिथि का आरंभ होगा 18 मई की सुबह ग्यारह बजकर बाईस मिनट पर और समाप्ति होगी 19 मई की दोपहर एक बजकर पचास मिनट पर। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को मोहिनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। मोहिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु ने दैत्यों से अमृत की रक्षा करने के लिए मोहिनी रूप धारण किया था, इसलिए मोहिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु के मोहिनी स्वरूप की पूजा अर्चना करने का विधान है। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।